नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल टारगेट विद अजय में। तो आज मैं आपको एक और स्टोरी पढ़ाने वाला हूँ जिसका नाम है the wind and the sun. तो यहाँ मैं आपके लिए बढ़िया बढ़िया सी स्टोरी लाता हूँ और स्टोरी के माध्यम से हम जो है इंग्लिश पढ़ना सीखते हैं और बहुत सारे न्यू वर्ड भी सीखते हैं।
तो चलते हैं, आज की स्टोरी है the wind and the sun. The wind, wind means होता है हवा, and the sun, sun means होता है सूरज। तो चलते हैं स्टोरी को पढ़ते हैं यहाँ से। तो स्टोरी यहाँ से है, स्टोरी का नाम है the wind and the sun. The wind means होता है हवा एंड द सन मीन्स होता है सूरज। तो हवा और सूरज के बारे में कहानी है। तो यहाँ से शुरू होती कहानी। Once the wind and the sun had an argument. Once means होता है एक बार, द विंड, विंड मीन्स हवा एंड द सन मीन्स सूरज। एक बार हवा और सूरज हैड एन आर्गूमेंट। आर्गूमेंट का मतलब होता है तर्क वितर्क। तर्क मतलब बहस हो जाती है। आर्गूमेंट का मतलब यहाँ पर बहस समझिए, आर्गूमेंट का मतलब बहस। तो एक बार सूरज और हवा की बहस हो जाती है। और आगे है I am stronger than you said the wind. Wind ने कहा, हवा ने कहा कि I am stronger, मैं अधिक ताकतवर हूँ, दैन you तुमसे, तुम्हारी अपेक्षा मैं अधिक ताकतवर हूँ अथवा मैं तुमसे ज़्यादा बलशाली हूँ, ताकतवर हूँ। स्ट्रॉन्ग मीन्स होता है ताकतवर और स्ट्रॉन्गर उसकी कंपैरेटिव डिग्री होता है, तो इसका मतलब हो जाता है अधिक ताकतवर। तो हवा ने कहा कि मैं तुमसे अधिक ताकतवर हूँ। नो you are not. अब सूरज कहता है no you are not, you are not तुम नहीं हो, सेड द सन, सूर्य ने कहा। सूर्य ने कहा कि नहीं, तुम मुझसे अधिक ताकतवर नहीं हो। उसके बाद है just at that moment. Just at that moment का मतलब होता है उसी क्षण, उसी समय। They saw a traveller walking across the road. They मतलब उन दोनों ने, सूर्य और हवा ने, सॉ मीन्स देखा, अ ट्रेवलर मीन्स एक यात्री को, वॉकिंग जो जा रहा था, वॉकिंग मतलब जा रहा था, अक्रॉस मतलब उस पार, अक्रॉस मतलब होता है उस पार, द रोड मतलब रोड के, जो उस पार रोड के जा रहा था उस ट्रेवलर को उन्होंने देखा, हवा और सूरज ने। He, he was wrapped in a shawl, वह साल में लिपटा हुआ था अथवा वह साल को लिप-, लपेटे हुए था। He was wrapped, wrapped का मतलब होता है लपेटना। He was wrapped, वह लिपटा हुआ था, इन अ शॉल एक साल में, अथवा वह साल को ओढ़े हुए था। The सा, the sun and the wind, सूर्य और हवा अग्रीड, अग्रीड मतलब सहमत हो जाना, सहमत हो गए, दैट की, that means की, हू एवर जो कोई भी, हू एवर का मतलब होता है जो कोई भी, could separate the traveller from his shawl was stronger. अब ये दोनों जो है सहमत हो जाते हैं कि हू एवर जो कोई भी, could separate अलग स, अलग कर पाएगा, ठीक है, could separate, separate मतलब होता है अलग करना, जो कोई भी अलग कर पाएगा द ट्रेवलर, उस ट्रेवलर को, फ्रॉम his shawl, उसकी साल से, ठीक है, फ्रॉम से his shawl मतलब उसकी साल, उसके साल से जो ट्रेवलर को अलग कर पाएगा वाज स्ट्रॉन्गर, वही अधिक ताकतवर होगा। तो उन दोनों ने, सूरज और हवा ने, ये लोग जो है सहमत हो गए कि जो कोई भी उस ट्रेवलर को उसकी साल से अलग कर देगा वही जो है अधिक ताकतवर होगा। फिर आगे है the wind took the first turn, हवा ने पहली बारी ली। टुक मीन्स ली, द फर्स्ट मीन्स पहली, टर्न मीन्स बारी, टर्न मीन्स बारी, टर्न मीन्स मुड़ना भी होता है। तो एक वर्ड के कई शब्द हो जाते हैं, एक वर्ड के जो है कई मीनिंग हो जाते हैं, ठीक है। तो the wind took the first turn, हवा ने पहली बारी ली, अथवा हवा ने कहा कि मैं, मेरा पहली बारी होगी, मैं पहले इसकी साल से इसे अलग करूँगी। उसके बाद आगे है he blew with all his might to tear the traveller's shawl from his shoulder. तो ही ब्लू, ब्लू मतलब हवा चलाना, ठीक है। तो ब्लू मीन्स हवा चलाई, विद ऑल his might पूरी अपनी शक्ति के साथ, ठीक है, हवा ने पूरी अपनी शक्ति के साथ, माइट मीन्स शक्ति, ठीक है, तो अपनी पूरी शक्ति के साथ जो है हवा चलाई। टू टीयर मतलब फाड़ने के लिए, टीयर मीन्स फाड़ना, टू टीयर मीन्स फाड़ने के लिए द ट्रेवलर्स सॉल, ट्रेवलर की साल, ठीक है, ट्रेवलर्स साल मीन्स ट्रेवलर की साल को फाड़ने के लिए पूरी शक्ति से हवा चलाई हवा ने, ठीक है। फ्रॉम his soldier, उसके कंधों से, मतलब इतनी हवा चला दी कि उसका कंधा, कंधे से जो साल है वो फट के अलग हो जाए, ठीक है। But the harder he blew, harder मतलब जितना अधिक, ठीक है, बट लेकिन द हार्डर मतलब जितना अधिक ही ब्लू उसने हवा चलाया, लेकिन जितना ज़्यादा उसने हवा चलाई, the tighter the traveller gripped the shawl to his body. The tighter मतलब उतना ही कसकर, टाइट मतलब कस, कसना, ठीक है, टाइटर मतलब अधिक कसकर, द ट्रेवलर मीन्स वो यात्री, ग्रिप मतलब पकड़ना, ग्रिप्ड मतलब पकड़ा, तो उतनी तेजी से उतनी टाइट तरीके से उसने साल को पकड़ा ट्रेवलर ने, टू his body अपने शरीर से, मतलब जितना ही ज़्यादा जो है वो हवा चला रही, हवा विंड जो हवा चला रही, उतने टाइट तरीके से उसने जो है उस साल को अपनी बॉडी से पकड़े रखा, ठीक है। ग्रिप मतलब होता है पकड़ना।
उसके बाद है आगे है the struggle went on till the wind's turn was over. The struggle मतलब संघर्ष, वेंट ऑन मतलब जारी रहा, ठीक है, गो ऑन मतलब जारी रहना, उसी का सेकेंड फॉर्म है वेंट ऑन, ठीक है, तो इसका मतलब होता है जारी रहना। तो द स्ट्रगल वेंट ऑन, जो संघर्ष था वो जारी रहा, ठीक है, ऑन टिल तब तक, टिल मीन्स तब तक जारी रहा, the wind's turn was over, जब तक हवा की बारी ख़त्म नहीं हो जाती गई, ठीक है, तो जब तक हवा की बारी ख़त्म नहीं हो गई तब तक वो संघर्ष जारी रहा, मतलब तब तक उसने जो है संघर्ष करती रही वो हवा कि इसकी साल को इसके बॉडी से अलग कर दे, ठीक है, बाद में इसकी बारी समाप्त हो गई। अब जो है now it was the sun's turn, अब जो थी या सूर्य की बारी थी, ठीक है, अब यह जो है सूर्य की बारी थी। The sun smiled warmly, warmly मतलब बहुत गर्म तरीके से, गर्मी से, ठीक है, तो द सन स्माइल्ड, सन जो है सूरज, स्माइल मीन्स हंसा, वार्मली मतलब गर्म तरीके से, यानी सूर्य जब हंसेगा तो क्या होगा, गर्मी होगी, ठीक है, तो सूरज जो है गर्मी से हंसा, यानी गर्मी से हंसा। The traveller felt the warmth of the smiling sun, traveller मतलब यात्री, फेल्ट मीन्स महसूस किया, द वार्मथ मीन्स गर्मी को, ऑफ द स्माइलिंग सन, उस हंसते हुए सूर्य की गर्मी को उस ट्रेवलर ने, यात्री ने महसूस किया। जब सूर्य हंसा तो अब उसे ट्रेवलर को, यात्री को अब गर्मी लगने लगी, उसने गर्मी महसूस की उस हंसते हुए सन की। सून, सून मीन्स जल्द ही, he let the shawl fall open, और जल्द ही he let the shawl fall open, और उसे उसने जल्द ही, सून मीन्स जल्द ही, ही let the shawl, उसने साल को फॉल ओपन मतलब खुलने दिया, मतलब उसने साल को खोल दिया, जो लपेटे था वो साल, उस साल को उसने जल्द ही खोल दिया क्योंकि उसे गर्मी लगने लगी। The sun's smile grew warmer and warmer, the sun's smile सूरज की मुस्कान, स्माइल मीन्स मुस्कान, सूरज की मुस्कान ग्रू मतलब हो गई, वार्मर एंड वार्मर अधिक और अधिक गर्म, ठीक है, वार्मर एंड वार्मर का मतलब गर्म और अधिक गर्म, हॉटर एंड हॉटर और अधिक गर्म और गर्म हो गई, मतलब वो और ज़्यादा मुस्कुराने लगा और ज़्यादा गर्मी देने लगा। Now the traveller no longer needed his shawl, now मतलब अब, द ट्रेवलर, ट्रेवलर मतलब यात्री, नो लॉन्गर मतलब और अधिक नहीं, ठीक है, नो लॉन्गर का मतलब होता है और अधिक नहीं। तो now the traveller no longer needed his shawl, अब जो है ट्रेवलर को और ज़्यादा नीडेड आवश्यकता नहीं थी, ही शॉल उसकी शाल की, तो उसे अब और अधिक शाल की आवश्यकता नहीं थी, मतलब अब वो चाहता था कि मैं शाल को अपने शरीर से अलग कर दूं क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा गर्मी लगने लगी थी। तो he took it off, took off मतलब होता है उतारना, ठीक है, तो ही टुक it off उसने उसे उतार दिया, एंड ड्रॉप्ड it on the ground, ठीक है। ड्रॉप का मतलब होता है गिरा देना। ही टुक it off, उसने उसे उतार दिया, एंड ड्रॉप्ड गिरा दिया, it on the ground means ज़मीन पर, ग्राउंड मीन्स ज़मीन, ज़मीन पर उसे साल को उसने रख दिया। The sun was declared stronger than the wind, और द सन, सन मीन्स सूरज, वाज डिक्लेयर, डिक्लेयर का मतलब घोषित कर देना, ठीक है। तो the sun was declared, sun को घोषित कर दिया गया, सूर्य को घोषित कर दिया गया, स्ट्रॉन्गर मतलब अधिक ताकतवर, then द विंड हवा से। अब जो है सूरज की जीत हो गई, तो सूरज को जो है अधिक ताकतवर होने का घोषित कर दिया गया। यहाँ पर जो है मोरल क्या है, ठीक है, मोरल, मोरल लिखा है brute force can't achieve what a gentle smile can, मतलब ब्रूट मतलब निर्दयी, एक रूखापन, ठीक है। ब्रूट फोर्स मतलब एक निर्दयी फोर्स मतलब ताकत, यानी हम अगर कोई काम निर्दयता से करते हैं, ताकत चाहे हमारे अंदर जितनी हो, ताकत से करते हैं तो कांट अचीव, वो प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है। What a gentle smile can, जितना कि एक साधारण मुस्कान से हो सकता है। अथवा हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि जो काम हम बहुत जो है फोर्सफुली ताकतपूर्वक नहीं कर सकते, वो हम जो है एक जेंटल साधारण मुस्कान से कर सकते हैं, ठीक है।
तो आशा करते हैं आपको यह स्टोरी अच्छी लगी, आपको कुछ शब्द भी सीखने को मिले हैं। तो ये स्टोरी जो थी वो थी the wind and the sun. आगे स्टोरी पढ़ने के लिए और नए नए वर्ड सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो है बेल आइकन को प्रेस कर दें। इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks for watching.